एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Aligarh Muslim University के लेटेस्ट नोटिस नोटिस और अपडेट्स के बारे में। तो उसके लिए आपको गूगल पे सर्च करना होगा AMU exam controller. जैसे ही आप सर्च करेंगे तो इस तरह से एएमयू के ऑफिशियल वेबसाइट का आइकन शो होगा, आपको उस पर क्लिक करके वेबसाइट ओपन कर लेनी है। Then आप स्क्रॉल करेंगे तो फर्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एडमिशन का आइकन आ रहा है। इसमें application forms for NRIs के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स आ चुके हैं। आप इस लिंक से फॉर्म फिल कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने का मेथड सेम है, जस्ट लाइक रेगुलर के लिए होता है। ये है यहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे और रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद आपका फॉर्म फिल होगा। इसके बाद हम बात करेंगे आ, इसके अलावा हम बात करने वाले हैं सी यू ई टी की। जिन सी यू ई टी का क्या था कि आपको सी यू ई टी का फॉर्म भरना था ए एम यू में। ए एम यू के जो दस कोर्सेज़ गए थे सी यू ई टी में, उनके फॉर्म आपको सी यू ई टी में भी भरना था। उसके बाद आपको उसका फॉर्म ए एम यू में भी भरना था और ये हमने आपको लगातार बार बार बताया है जब आप फॉर्म फिल कर रहे थे। कुछ स्टूडेंट्स जिन्होंने सिर्फ सी यू ई टी का फॉर्म भरा है वो ए एम यू में एडमिशन नहीं ले पाएंगे। मतलब सिर्फ ए एम यू में नहीं, ये सारे ही ही यूनिवर्सिटीज़ का था कि आपको सी यू ई टी में भी फॉर्म भरना है और यूनिवर्सिटी में भी फॉर्म भरना है। तो अगर आपने सिर्फ सी यू ई टी का फॉर्म फिल किया है और आप एडमिशन का एंट्रेंस दे रहे हैं तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में एक्स एप्लीकेबल नहीं हैं, क्योंकि आपने किसी भी यूनिवर्सिटी में फॉर्म नहीं फिल किया है। आप वहाँ पे जाके क्या बताएंगे कि आप अपना ये लेके जाएंगे कार्ड, रिज़ल्ट लेके जाएंगे, तो आप क्या बताएंगे उन्हें कि ऑन what basis आप आना चाहते हैं, आपने तो फॉर्म ही फिल नहीं किया है। तो ये उनके लिए था कि आप ये भूल जाइए इस साल कि आप ए एम यू में अगर या किसी भी यूनिवर्सिटी में जिसमें भी आपने फॉर्म फिल किया है और C U E T C U E T का और उस यूनिवर्सिटी का नहीं फिल किया है, तो आप भूल जाइए उस यूनिवर्सिटी में एडमिशन का इस साल। इसके अलावा हम बात करेंगे कि कुछ रिज़ल्ट्स की। रिज़ल्ट्स में आपको पता है कि आंसर की आ रही है, आप देख सकते हैं ये वाले में यहाँ पे सी यू ई टी के यहाँ पे, यहाँ पे साइड में देखिए इसके राइट हैंड में आंसर की का है। यहाँ पे सभी कोर्सेज़ की लगभग आंसर की आ चुकी है और कुछ में चेंजेस भी हुए हैं, इसके बारे में हमने आपको पहले भी बताया था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि आपका रिज़ल्ट बहुत जल्द ही आने वाला है। रिज़ल्ट की इस हफ्ते तो उम्मीद नहीं की जा सकती है क्योंकि मुहर्रम की छुट्टी थी, then फिर रक्षाबंधन है और फिर वीकेंड है एंड then independence day है। तो अगर आपको रिज़ल्ट आना ही है तो रिज़ल्ट आपका इंडिपेंडेंस डे के बाद ही आएगा। ये मैं इसलिए शॉर्ट से कह रही हूँ क्योंकि आज का दिन बचता है वर्किंग में और कल का दिन बचता है वर्किंग में। इस, इसके अलावा कोई दिन वर्किंग में है नहीं।
तो आपको पता है कि हॉलीडे होती है, नेशनल हॉलीडे है, तो ऑब्वियस सी बात है कि यूनिवर्सिटीज़ बंद होंगी और वहाँ पे कंट्रोलर भी काम नहीं करेंगे, जो आपके एग्ज़ाम पेपर चेक करते हैं या जो अपलोड करते हैं वो भी काम नहीं करेंगे, उनकी भी छुट्टी ही होती है। इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि फिफ्टींथ अगस्त के बाद ही वाली वीक, जो फिफ्टींथ अगस्त का वीक है, यानी कि फिफ्टींथ अगस्त पड़ा है मंडे को, उसके बाद जो बाकी आपके डेज़ बचते हैं उस वीक के वर्किंग डेज़, उसमें आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। और रिज़ल्ट सभी का एक साथ नहीं आएगा, एक एक करके ही आएगा। अगर आपको पता करने के कैसे एक एक करके आता है, एक बार जामिया का वीडियो देख लीजिए जो हमारे उस पर डला हुआ है चैनल पे, जिसे जामिया भी अपना रिज़ल्ट एक एक करके निकाल रहा है और लगभग उसके सभी कोर्सेज़ का रिज़ल्ट आ चुका है, बस कुछ ही कोर्सेज़ का बाकी है। वैसे ही एएमयू भी एक एक करके ही रिज़ल्ट निकालेगा, और फिर वो चाहे इलेवेंथ का हो, बीए का हो, बी एल एल बी हो, बी एस सी हो, एम एस सी हो, पी जी डिप्लोमा हो, जो भी हो। तो आपसे यही है, आ, है कि आप इस चीज़ का इंतज़ार कीजिए और रोज़ आना यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे ज़रूर एक बार चेक कर लिया करिए। That's it for the video, thank you.